तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले है Samsung Galaxy A52 4G और Samsung Galaxy A52 5G के बारे में तो सबसे पहले दोस्तो मैं यहाँ पर आपको एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो यह जो फोन है दोस्तो Samsung Galaxy A52 4G और A52 5G यह दोनोई फोन दोस्तो 17 March को South Korea में लोंच होने वाले है और 17 March को ही दोस्तो यह Mobile India में भी लोंच होने वाले है तो कौन कौन से specification गाईज आपको इस दोनों ही mobile में मिलने वाले है कौन कौन से features आपको इन दोनों mobile में मिलने वाले है सब कुछ गाईज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ और confirm news के साथ ही दोस्तों बताने वाला हूँ यहां पर आपको प्लास्टिक फ्रेम यहां पर देखने को नहीं मिलता है और जो पीछे की साइड में दोस्तों इस mobile का लूक है वह काफी ओसम है दोस्तों जैसा आपको Samsung Galaxy S21 में देखने को मिला था वैसा ही आपको यहां पर डिजाइन देखने को मिलता है और इसका जो दोस्तों unboxing है वो यहां पर launch से पहले ही unboxing भी एक leak हो चुका है तो उसको भी आप YouTube पर देख सकते है इसके अलावा दोस्तों यहां पर बात करें इन दोनों ही mobile के display के बारे में तो वैसे तो guys दोनों ही mobile में आपको full HD plus super AMOLED display मिलने वाली है 6.5 inches की लेकिन यहां पर fast refresh rate की दोस्तों बात करें तो जो 4G वाला variant है उसमें आपको 90 Hz का fast refresh rate देखने को मिलता है और जो 5G वाला variant है उसमें आपको 120 Hz का fast refresh rate देखने को मिल जाता है तो 5G वाले variant में आपको display काफी तगड़ा मिलने वाला है 120 Hz प्लस super AMOLED display और इसके लवा यहां पर processor की दोस्तों बात करें तो जो 4G वाला variant है उसमें आपको Qualcomm Snapdragon 720G वाला processor देखने को मिलता है और जो 5G वाला variant है उसमें आपको Qualcomm Snapdragon 750G वाला powerful chipset देखने को मिल जाता है जो कि एक 5G प्रोसेसर है और design, display सब कुछ आपको दोस्तों इस mobile में तगड़ा देखने को मिलता है लेकिन साथ में आपको cameras भी काफी तगड़े देखने को मिल जाता है क्योंकि यहाँ पर आपको red side में 64MP का quad camera setup देखने को मिलता है और जो main sensor है वो 64MP का है और वहाँ पर आपको OIS का support भी देखने को मिल जाता है तो जो लोग वीडियोग्राफी पसंद करते हैं वीडियोग्राफी करना उनके लिए mobile दोस्तों काफी कमल का होने वाला है इसके अलावा यहाँ पर आपको 12MP का ultra wide camera देखने को मिलता है 5MP का depth है और 5MP का macro sensor है और 32MP का selfie camera आपको front side में देखने को मिल जाता है तो camera भी दोस्तों काफी तगड़ा देखने को मिलता है और खास करके जो OIS का features यहाँ पर आपको मिलता है वो दोस्तों camera को काफी कमाल का यहाँ पर बना देता है और इसके लावा यहाँ पर battery की बात करें तो 4500mg की battery आपको देखने को मिलती है और साथ में आपको 25W का fast charging देखने को मिल जाता है तो इस बार दोस्तों यहाँ पर काफी कम battery आपको देखने को मिलती है अगर 5000mg की भी होती तो यहाँ पर अच्छा होता लेगिन यहाँ पर आपको 4500mg की battery देखने को मिल जाती है और यह phone दोस्तों आपको out of the box android 11 और one UI 3.1 के साथ देखने को मिल जाते है तो यह तो गाइस बात हो गए यहाँ पर specification की लेकिन इस mobile में और भी आपको काफी सारे ऐसे features खास features देखने को मिलते है जो कि इस mobile को काफी कमाल का और तगड़ा बना देता है तो चलिए उन other features के बारे में भी हम बात कर लेते हैं तो उन में सबसे पहला features है दोस्तों nox security का जिया यहाँ पर इस mobile में आपको nox security का भी features जो है वो देखने को मिल जाता है इसके लवा guys यह जो mobile है वो IP67 certified है इसका मतलब water और dust resistant यहाँ पर देखने को मिलता है तो दूल और पानी वगरा से कोई भी problem आपको इस mobile में देखने को नहीं मिलने वाली है और इसके लवाँ यहाँ पर आपको S-Pen का भी support देखने को मिलता है लेकिन S-Pen आपको mobile के box में देखने को नहीं मिलेगा वो आपको अलग से खरीदना पड़ेगा और यहाँ पर आपको stereo speakers भी देखने को मिल जाते है और hybrid sim card slot भी यहाँ पर देखने को मिल जाती है तो यह other features भी दोस्तो आपको इस mobile में देखने को मिल जाते है तो overall दोस्तो package जो है वो काफी अच्छा देखने को मिल जाता है Samsung की तरफ से लेकिन अब सब कुछ depend करता है इस mobile के price के उपर तो चले यहाँ पर अगर price की बात करें तो यहाँ पर यह जो 4G वाला variant है उसका अगर दोस्तो हम European price देखे तो around 25-26,000 के around आपको देखने को मिल जाता है लेकिन फिर भी उस mobile का price दोस्तो 32 या फिर 33,000 के around आपको देखने को मिलने वाला है और 30,000 के नीचे अगर आप expect कर रहे है तो वो तो guys बिलकुली नहीं होगा 30,000 के नीचे आपको बिलकुली 5G वाला variant देखने को नहीं मिलने वाला है तो यही है guys Samsung Galaxy A52, 4G और 5G दोनों ही mobile के specification और नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको यह specification कैसे लगे और क्या आप इस mobile के लिए वेट कर रहे है या फिर नहीं खेर वीडियो पसंदा है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना है और साथ ही और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना